प्यारे बच्चों नमस्कार। आज हम दसवीं class के तीसरे चैप्टर भूमंडलीकृत विश्व का बनना के अभ्यास के प्रश्नों को देखेंगे। इसके अंदर आपको वैश्वीकरण, प्राचीन काल में वैश्वीकरण, सिल्क रूट, भोजन की यात्रा, आलू का अकाल, अफ्रीका का बंटवारा, रिंडरपेस्ट बीमारी, गिरमिटिया मजदूर आदि के बारे में जानकारी मिलेगी। इससे संबंधित प्रश्न आपको इसमें करवाए जाएंगे। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहले अपने चैनल को GS BY ISHWAR SIR को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड किया जाए आपको उसकी सूचना मिल जाए। इसमें अपलोड किए जाने वाले सभी वीडियो आपके सभी प्रकार के एग्ज़ाम, सभी प्रकार के कंपटीशन एग्ज़ाम, सामान्य ज्ञान और दसवीं class के बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ध्यान से सुनिए और कॉपी पेन लेके बैठ जाइए। जो भी प्रश्न आप लिखना चाहो वीडियो को पॉज करिए, आराम से लिखिए और उसके बाद में आगे चलिए। पहला प्रश्न देखते हैं, वैश्वीकरण किसे कहते हैं? उत्तर है, वैश्वीकरण ऐसी प्रक्रिया है जिसमें विश्व की अर्थव्यवस्थाएं एक दूसरे के घनिष्ठ संपर्क में आती हैं। दूसरे शब्दों में अक्षेत्रीय वस्तुओं के विश्व स्तर पर रूपांतरण को वैश्वीकरण कहा जाता है। इसे आप सामान्य शब्दों में ऐसे समझ सकते हो कि जैसे हमारे यहाँ पे कोई भी कंपनी है, जैसे सैमसंग कंपनी है, नोकिया कंपनी है, टोयोटा कंपनी है, ये सारी भारत की नहीं है, अलग, ये अलग-अलग देशों की है, लेकिन इनका कारोबार सभी देशों में है और इनके द्वारा सभी देश आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इसे ही हम वैश्वीकरण या ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। इंग्लिश में इसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। तो जैसे ये आप देख रहे हो विश्व का नक्शा है, इसके अंदर अलग-अलग जिलेट है, कोका कोला है और माइक्रोसॉफ्ट है, नोकिया है, एचपी है। अगला प्रश्न, प्राचीन काल में वैश्वीकरण कैसे होता था? तो इसका उत्तर है, प्राचीन काल में जो यात्री हैं, पुजारी हैं, व्यापारी हैं, विद्यार्थी हैं और तीर्थयात्री ज्ञान प्राप्ति और आध्यात्मिक शांति के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे, जिससे वैश्वीकरण की प्रक्रिया होती थी। तो आप नीचे जो ये मानचित्र देख रहे हो, इसके अंदर ये आपको जो रेड कलर की लाइन दिख रही है, इस रेड कलर की लाइन के अंदर जो आपको रेड कलर की लाइन दिख रही है, ये रेड कलर की लाइन चाइना से लेकर, ये रेड कलर की लाइन आपको चाइना से लेकर, ये देखिए ये जो ये लाइन आपको दिख रही है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक फैली हुई थी और यहाँ पे ये आगे यूरोप तक गई हुई थी, यूरोप के अंदर इटली तक गई हुई थी। तो ये जो रेड कलर का है ये इटली है और यहाँ तक, यहाँ एशिया से लेकर भूमध्य सागर तक ये मार्ग फैला हुआ था और ये बीच में यहाँ से हमारे कलकत्ता के अंदर जुड़ा हुआ था। यहाँ पे ये जो हमारा आज का पाकिस्तान है, हमारा ही है वो, वो वहाँ तक भी ये इससे कनेक्टेड थे। चलिए आगे, सिल्क रूट क्या था? सिल्क कहते हैं रेशम को। एक सहतूत होता है, सहतूत का पौधा होता है, उस पौधे के ऊपर एक कीड़ा होता है और उस कीड़ा जब बच्चा पैदा करता है तो उसके चारों तरफ वो एक आवरण बनाता है और उसी को, उसी से रेशम तैयार किया जाता है। रेशम सबसे पहले चीन वालों ने तैयार किया था और बताते हैं कि लगभग कई हज़ार सालों तक उन्होंने रेशम को किसी को ज्ञान नहीं दिया कि रेशम कैसे बनाया जाता है। तो सिल्क रूट की बात करें, अब इसका नाम सिल्क रूट क्यों है वो भी बताएंगे। जल और थल का वह लंबा मार्ग जिसका प्रयोग प्राचीन काल में चीन से रेशम, बारूद, आध्यात्मिक वस्तुएं, कागज आदि का व्यापार करने के लिए किया जाता था, रेशम रूट या सिल्क रूट कहलाता है। तो इसके ये जो रूट था जो एशिया महाद्वीप में चीन से शुरू होकर और इटली तक जाता था, इटली को उस समय रोम कहते थे, रोम तक जाता था और रोम से आगे फिर इटली से आगे भूमध्य सागर शुरू हो जाता था, तो वहाँ तक जाता था। तो इस रूट को सिल्क रूट इसलिए कहते थे क्योंकि इसके ऊपर सबसे ज़्यादा रेशम का व्यापार होता था, सिल्क का व्यापार होता था। और इसमें चीन, भारत, यूनान, अरब देश, ईरान और इटली आदि देश आते थे। यह रूट एशिया को भूमध्य सागर से जोड़ता था। यह रूट दूसरी सदी बीसी से लेकर चौदहवीं सदी तक चलन में रहा। तो इस एक प्रश्न में आपके कई प्रश्न आ सकते हैं, जैसे सिल्क रूट में कौन-कौन से देश शामिल थे? चीन, भारत, यूनान, अरब देश, ईरान, इटली आदि। और यह रूट कब से कब तक, कब से, यह रूट कब से कब तक प्रचलन में था? तो दूसरी सदी से लेकर चौदहवीं सदी तक। तो अब ये दूसरी सदी बीसी क्या है? बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। तो जो आज 2021 चल रहा है, इससे अगर आप पीछे जाओगे तो 2020 आ जाएगा। इसी तरह अगर आप पीछे जाते जाओगे तो एक दिन आ जाएगा जब सन एक आ जाएगा। तो क्या उससे पहले दुनिया नहीं थी? तो थी। तो उससे पहले का जो कैलेंडर है उसे हम बीसी में कहते हैं बिफोर क्राइस्ट। भी जैसे एक से पहले एक आ गया तो उसे बीसी कहेंगे, एक बीसी कहेंगे, फिर दो बीसी, फिर सौ बीसी, फिर हज़ार बीसी, इस तरह से ये चलेगा। अगला प्रश्न है, आयरलैंड में आलू का अकाल क्यों कब पड़ा? तो आयरलैंड है ये एक यूरोपियन देश है और जो यूरोप के देश है उनका अधिकतर जो भोजन है वो आलू और ब्रेड से ही होता है। तो आयरलैंड में 1845 से अठारह सौ उनचास के बीच आलू की फसल पूरी की पूरी खराब हो गई। आयरलैंड की लगभग 40 प्रतिशत जनसंख्या अपनी भूख आलू से मिटाती थी। इस अकाल का ऐसा असर हुआ कि लगभग 10 लाख लोगों ने देश छोड़ दिया और 10 लाख लोगों की मृत्यु हो गई। तो ये लोग वहाँ से देश छोड़ के और अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया जैसे दूसरे महाद्वीपों की ओर चले गए। आयरलैंड में आलू का अकाल क्यों पड़ा? तो इसका कारण था एक बीमारी। तो उत्तर है आलू की फसल में लेट ब्लाइट, पछेती झुलसा रोग कहते हैं इसे हमारी लोकल भाषा में, बीमारी लग गई थी। इसी बीमारी में आलू के पत्ते और उसके जड़ दोनों ही खराब हो जाते हैं। यह बीमारी फाइटोपथोरा यह बीमारी फाइटोपथोरा इन्फेस्टेंस नामक कवक के द्वारा फैलती है। लगभग पूरी यूरोप में आलू की फसल में इस रोग का प्रकोप था, लेकिन सबसे ज़्यादा असर आयरलैंड पे पड़ा। अब ये जो आप नीचे पत्तियाँ देख रहे हो, इन पत्तियों में ये जैसे ये देखिए, ये जो पत्तियाँ हैं, ये जो इसके आलू ऐसा अंदर से गल जाता था, तो उसके कारण ये रोग हुआ। और इसके कारण अधिकतर तो जैसे पत्ते खराब हो गए, आलू की फसल खराब हो गई, तो कुछ लोग तो इनको खाने से बीमार हो गए और कुछ लोग भूख की वजह से मर गए। अगला है, चेचक पे एक नोट लिखिए। चेचक को स्मॉल पॉक्स, शीतला माता रोग या शीतला रोग, माता रोग, माता बड़ी माता छोटी माता या लाल प्लेग भी कहते हैं। यह एक विषाणु जनित रोग है। यह बीमारी दो वायरस के प्रकार होते हैं, वहेरोला प्रमुख और वहेरोला नाबालिग के कारण होती है। इसका इंजेक्शन सत्रह सौ छियानवे में एडवर्ड जेनर ने तैयार किया था। स्पेनिश और पुर्तगाली सैनिकों ने चेचक के विषाणु का प्रयोग अमेरिका को गुलाम बनाने के लिए भी किया था। अब ये देखिए, ये जो बच्चा है, इसके चेहरे पे जो छोटे-छोटे दाने हैं, आजकल तो वैसे ये रोग ख़त्म हो चुका है, लेकिन आप पुराने ज़माने के किसी व्यक्ति को देखोगे जिसके चेहरे पे खड्डे से खड्डे से पड़े हुए हैं, तो वो चेचक रोग के कारण होता था और ये एक भयंकर रोग था और इससे काफ़ी लोगों की मृत्यु भी हो जाती थी। अगला प्रश्न है, कोरन लॉ या मक्का कानून क्या था? तो इसका उत्तर है, ब्रिटेन में 1815 से 1846 के बीच जनसंख्या में वृद्धि होने तथा उपज कम होने से अनाज का संकट हो गया, परंतु ब्रिटेन की सरकार ने बड़े व्यापारियों के दबाव में कोरन लॉ लागू करके बाहर से मक्का मंगवाना बंद कर दिया, जिससे भुखमरी की स्थिति पैदा हो गई। कोरन का मतलब होता है मक्का। तो जो इंग्लैंड था वहाँ पे लोगों की जो प्रमुख फसल थी वो मक्के की फसल थी, लेकिन जब 1815 से 46 के बीच में जब वहाँ पे जनसंख्या का दबाव बढ़ा और उपज कम हो गई, क्योंकि जब जनसंख्या बढ़ी लेकिन ज़मीन तो उतनी थी क्योंकि उनके चारों तरफ तो समुद्र है, और उसके कारण वहाँ पे अनाज की कमी हो गई। और अब वहाँ का जो रानी थी या जो वहाँ का राजा था उसने क्या किया, उसने बाहर से मक्का के आयात पे प्रतिबंध लगा दिया और जिसके कारण क्या है वहाँ पे भूखमरी की स्थिति पैदा हो गई। बाद में वैसे ये जब लोगों ने विरोध किया तो ये जो कोरन लॉ था वो समाप्त भी कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, अफ्रीका के कागजी बंटवारे से आप क्या समझते हो? तो ये नीचे अफ्रीका का महाद्वीप, आप अफ्रीका महाद्वीप का मानचित्र देख रहे हो। अफ्रीका को प्राचीन काल में अंधद्वीप भी कहते थे। क्या कहते थे? अंध महाद्वीप। क्यों कहते थे? क्योंकि यूरोपीय लोगों को इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी। अठारह सौ छिहत्तर में बेल्जियम के महाराजा लियोपोल्ड द्वितीय ने यूरोप के राजाओं की सभा बुलाई, जिसका उद्देश्य अफ्रीका महाद्वीप से अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना था। और अठारह सौ पचासी में यूरोप के शक्तिशाली राष्ट्रों ने अफ्रीका के नक्शे को फुट्टे से लाइन खींचकर बांट लिया। मेज पे उसका रख, नक्शा रखा और उसके ऊपर अलग-अलग बांट लिया, बोले इतने को तुम लूट लिए, इतने को तुम लूट लिए। क्योंकि यो समय उपनिवेशवाद का था। उपनिवेशवाद में एक दूसरे दूसरे देश के ऊपर हमला करता था और उसको अपना गुलाम बना लेता था। तो इस, ये जो बंटवारा किया गया था, इसे अफ्रीका का कागजी विभाजन कहते हैं। अगला प्रश्न है, रिंडर पेस्ट क्या थी? तो उत्तर है, अफ्रीका में 1890 के दशक में रिंडर पेस्ट नामक बीमारी बहुत तेज़ी से फैली। रिंडर पेस्ट पशुओं को लगने वाला एक विषाणु जनित संक्रामक रोग था। इसमें पशुओं को बुखार, उनकी आँखों से पानी गिरना, उनके मुंह से लार गिरना, और ये जो था रिंडर पेस्ट, ये ज़्यादातर जुगाली करने वाले जानवरों को होता था। मवेशियों में प्लेग की तरह फैलने वाली इस बीमारी से लोगों को आजीविका और स्थानीय अर्थव्यवस्था पर गहरा असर पड़ा। अब ये जो अफ्रीका महाद्वीप के जो लोग थे वो पशुपालन में विश्वास रखते थे, पशुपालन करते थे। और आपको पता भी होगा शायद कि अफ्रीका महाद्वीप है वो धरती पे मनुष्य की जननी कहा जाता है, क्योंकि धरती पे जो मनुष्य पैदा हुआ था सबसे पहले वो अफ्रीका महाद्वीप पे ही पैदा हुआ था, जिसे हम होपोस होमोसेपियंस कहते हैं, और वहीं से फिर वो बाकी महाद्वीपों की ओर गया है। तो जो अफ्रीकी लोग थे वो ज़्यादातर पशुपालन करते थे और इसलिए वहाँ पे क्या था, मतलब वो लोग काम धंधा नहीं करते थे। तो जब अंग्रेज़ और ये यूरोपियन लोग वहाँ गए तो उन्हें बड़ी मुश्किल हुई, क्योंकि कोई भी वहाँ काम करने के लिए इच्छुक नहीं था। लेकिन जब ये रिंडर पेस्ट बीमारी फैली और इससे जब उनके बहुत सारे पशु मर गए, तो इससे तंग होके उन्हें, इससे दुखी होके उन्हें फिर अंग्रेज़ों के पास कारखानों वगैरह में काम करना पड़ा। अगला प्रश्न है, गिरमिटिया मजदूर किसे कहते हैं? अंग्रेज औपनिवेशिक काल में भारतीय लोगों को एक एग्रीमेंट करके फिजी, मॉरिशस, कैरिबियाई द्वीपों में ले जाते थे। एग्रीमेंट का ही अपभ्रंश रूप गिरमिट होता है। अपभ्रंश का मतलब होता है टूटा फूटा रूप। इन गिरमिटिया मजदूरों पर अनेक प्रतिबंध लागू थे, जैसे वह शादी नहीं कर सकते थे, वह अपनी गुलामी खत्म नहीं कर सकते थे, वह शिक्षा नहीं प्राप्त कर सकते थे, उन्हें 12 से 18 घंटे अमानवीय हालतों में काम करना पड़ता था और उतना ही खाना मिलता था जिनसे वह जिंदा रख सकें। तो अपभ्रंश को आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे जो कोई शब्द होता है, जैसे आप हिंदी का शब्द है कृष्ण, लेकिन हमारे हरियाणा में उसे कहते हैं कृष्ण। तो कृष्ण है जो, वो क्या है, कृष्ण का अपभ्रंश रूप है। इसी तरह अंग्रेज जो हमारे लग, जलाने वाली लकड़ी होती है, कपास की लकड़ी, उसे बर्न स्टिक कहते थे, और हमारे जो लोग थे उसे अंग्रेज़ों से सीख के उसको बनसटी कहने लग गए, जबकि वो उसका शुद्ध उच्चारण बर्न स्टिक था और उसका अपभ्रंश रूप क्या है, बनसटी। अगला प्रश्न है, गिरमिटिया मजदूरों के उत्थान के लिए किए गए प्रयासों का वर्णन करें। उत्तर है, गिरमिटिया मजदूरों की दयनीय स्थिति को देखकर गोपाल कृष्ण गोखले ने 1912 में इसके खिलाफ इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया। 1916 में कांग्रेस अधिवेशन में भारत सुरक्षा और गिरमिट अधिनियम प्रस्ताव रखा गया। तोताराम सनाढ्य ने फिजी द्वीप में मेरे 21 वर्ष पुस्तक में गिरमिटिया मजदूरों की दयनीय स्थिति के बारे में लिखा। ये नीचे जो आप तस्वीर देख रहे हो इसके अंदर ये गिरमिटिया मजदूर हैं जो यहाँ से वहाँ ले जाके उन्हें उन काम कराया जाता था। इसमें बताते हैं 40% महिलाएं होती थीं और उनके साथ बड़ा बुरा व्यवहार होता था वहाँ पे, क्योंकि वहाँ जाने पर जैसे उनसे 12 से लेकर 18 घंटे तक उनसे काम करवाया जाता था और उन्हें इतना ही खाना दिया जाता था कि वो सिर्फ अपना पेट भर सकें, और उन्हें एक जगह से दूसरी जगह बेच दिया जाता था। और बेचना भी इस तरह से होता था कि औरतों को कहीं और बेच देते थे और उसके जो बच्चे होते थे उन्हें कहीं और बेच देते थे। बड़ा शोषण किया इन्होंने। पहला गिरमिटिया नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो डॉक्टर गिरिराज किशोर। इस पुस्तक में गिरमिटिया मजदूर मोहन के दयनीय जीवन का वर्णन है और जो गिरमिट है वो मजदूर है जो मोहन, ये कहानी मोहनदास करमचंद गांधी पे से संबंधित है कि वह एक कुली भी थे, एक बैरिस्टर भी थे, मजदूर भी थे। अगला प्रश्न है, अफीम व्यापार क्या था? उन्नीसवीं सदी के बीच में चीन और ब्रिटेन के बीच में अफीम का व्यापार होता था। अंग्रेज चीन से चाय और रेशम मंगवाते थे, चाय की जो पत्तियां हैं वो मंगवाते थे और बदले में वहाँ पर अफीम बेचते थे। परंतु चीन का राजा चिंग अफीम के व्यापार के खिलाफ था, क्योंकि यह एक नशीली वस्तु थी। इसके कारण चीन और ब्रिटेन में अठारह सौ उनतालीस और अठारह सौ छप्पन में दो युद्ध भी हुए और इन दोनों युद्धों में चीन की हार हुई। प्रथम विश्व युद्ध पर एक नोट लिखिए। प्रथम विश्व युद्ध एक ऐसा युद्ध था जिसमें दुनिया के अधिकतर देशों ने भाग लिया। यह एक विशाल युद्ध था जो 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला। इसमें लगभग 9 करोड़ लोगों की मौत हो गई। 7 करोड़ तो इसके अंदर सैनिकों की मृत्यु हुई थी और 2 करोड़ के आसपास जो आम नागरिक थे बम वगैरह गिरने से वो भी मर गए। ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की मृत्यु इस युद्ध का तत्कालिक कारण बनी। इस युद्ध, इस विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्र इंग्लैंड, फ्रांस, रूस और धुरी राष्ट्र जर्मनी, ऑस्ट्रिया, तुर्की आदि प्रमुख भागीदार थे। बड़ा भयानक युद्ध था। आप ये देखिए 9 करोड़ लोग मर गए। आर्थिक महामंदी से क्या अभिप्राय है? यह महामंदी अगस्त उन्नीस सौ उनतीस से मार्च 1933 तक रही। शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिकी शेयर बाजार में गिरावट से शुरू हुई। बैंक दिवालिया हो गए, लोगों ने कर्ज चुकाने बंद कर दिए। 1930 में आए अकाल से अमेरिका की कृषि अर्थव्यवस्था भी खत्म हो गई। धीरे धीरे इस महामंदी, महामंदी ने, ये मंत्री नहीं है, मंदी आएगा यहाँ पे, महामंदी ने, महामंदी ने सारे विश्वों को अपने विश्व को, ये विश्व भी गलत हो गया यहाँ पे, सारे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया, सारे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया।
इसकी परिणति दूसरे विश्व युद्ध के रूप में हुई। धन्यवाद आप सभी का। कृपया इन प्रश्नों को दो से तीन बार ध्यान से सुनिए, पढ़िए और आवश्यकता होने पर इन्हें लिख भी लीजिए ताकि ये भविष्य में भी आपके काम आए। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब व लाइक करिए और अगर कोई कमी लगती है तो भी बताइए। धन्यवाद।